So this is lecture number uh, fifth of gravitation, and in this part we will study about Kepler's law and questions based on Kepler's law. ठीक है, तो आइए इस, इस लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। सो, केपलर्स के बेसिकली थ्री लॉज हैं। बेसिकली जो केपलर थे उन्होंने क्या किया था, जो प्लैनेट का मोशन है उसको उन्होंने ऑब्जर्व किया था और उसमें कुछ रेगुलरिटीज़ उनको देखने को मिला था, और उसी रेगुलरिटी, रेगुलरिटीज़ को समझाने के लिए केपलर ने अपना three rule, three laws of planetary motion दिया था। जो सबसे पहला लॉ है, फर्स्ट लॉ, उसको बुलाते हैं law of orbit. Law of orbit ये कहता है कि जो सन है, मान लीजिए ये एक इलिप्स है और ये आपके पास सन है, तो सन के चारों तरफ जो प्लेनेट है वो इलिप्स, इलिप्टिकल ऑर्बिट में घूमता है, और, और जो सन है उसको वन ऑफ the फोक, उस ऑर्बिट के वन ऑफ the focus को कंसीडर करके चलता है। So first law of orbit क्या कहता है, all planets move around the sun in elliptical orbit having the sun at one focus of the orbit. First law of Kepler में यही ध्यान रखना है, ठीक है। अब सिंस केपलर के फर्स्ट लॉ में एक वर्ड आया है इलिप्टिकल वर्ड, यानी कि इलिप्स वर्ड आया है, तो हम सबसे पहले इलिप्स के इस पॉइंट को समझेंगे, इलिप्स का नेचर समझेंगे, इलिप्स क्या होता है, उसके कौन से प्रॉपर्टीज होते हैं, उसको समझेंगे। So let's start with that. So ellipse को समझने के लिए हमने एक इलिप्स बनाया है। अब देखिए इलिप्स में ये जो डिस्टेंस है इसको बुलाते हैं मेजर एक्सिस, और मेजर एक्सिस का जो आधा डिस्टेंस है उसको बुलाएँगे सेमी मेजर एक्सिस। क्या बुलाएँगे? Semi major axis. तो इस पॉइंट को याद रखिएगा। इसको बुलाते हैं माइनर एक्सिस और आधे को सेमी माइनर एक्सिस। अब ये जो मेजर एक्सिस है इसका टोटल डिस्टेंस होता है टू ए, तो सेमी मेजर एक्सिस का हो जाएगा ए, यानी पूरा टू है तो ये आधा ए, ये आधा ए। और माइनर एक्सिस का जो डिस्टेंस होता है वो होता है टू बी, ठीक है। और इलिप्स में दो फोकस होते हैं, F one and F two. अच्छा, एफ वन से सेंटर के बीच का जो डिस्टेंस होता है, एफ वन से जो सेंटर के बीच का डिस्टेंस होता है इसको हम बुलाते हैं ए ई करके। एक हम टर्म यहाँ पे डिनोट करते हैं, उसको बुलाते हैं इसेंट्रिसिटी ई। ई होता है सी अपॉन ए। क्या होता है? ई बेसिकली जो, अ, फो-, फर्स्ट फोकस से सेंटर के बीच का डिस्टेंस होता है, इसी को हम सी से डिनोट करते हैं, और सी होता है फोकल डिस्टेंस, सी होता है फोकल डिस्टेंस, और सी जो है वो इसेंट्रिसिटी और सेमी मेजर एक्सिस का जो डिस्टेंस है उसके बराबर होता है। तो ये ई जो है इसको बुलाते हैं इसेंट्रिसिटी, इसेंट्रिसिटी। तो ये याद रखिएगा। तो यानी कि यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस आ गया ए ई, और सिमिलरली ये भी जो डिस्टेंस है ये भी हो जाएगा ए ई, ठीक है। एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट सुनिए, अगर आप क्या करते हैं एलिप्स पे किसी भी पॉइंट को कंसीडर करिए, एलिप्स पे आप किसी भी पॉइंट को कंसीडर करिए और इस पॉइंट का दोनों फोकस से जो डिस्टेंस है, इस पॉइंट पी का जो दोनों फोकस से डिस्टेंस है वो कांस्टेंट होता है, और वो हमेशा कांस्टेंट होता है और वो हमेशा टू ए के बराबर होता है। चाहे सा, चाहे आप कोई सा भी पॉइंट ले लीजिए, चाहे आप ये पॉइंट ले लीजिए, आप ये पॉइंट ले लीजिए, किसी भी पॉइंट से, किसी भी पॉइंट पे दोनों फोकस से जो डिस्टेंस होता है यहाँ से यहाँ तक वो कांस्टेंट होता है और वो टू ए के बराबर होता है। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वो याद करिएगा। अब एलिप्स में एक और फंडा सीखिए। हम एलिप्स में क्या कर रहे हैं, एक फोकस पे हम सन को कंसीडर कर रहे हैं और सन के चारों तरफ ये प्लेनेट जो है चक्कर लगाता है। जब ये प्लेनेट सन के पास में होता है तो ये डिस्टेंस मिनिमम होता है और इस, अ, सिचुएशन को बुलाते हैं हम, अ, पेरीजी। क्या बुलाते हैं? पेरीजी, जब वो पास में होता है। जब प्लेनेट सन से दूर में होता है, केपलर्स फर्स्ट लॉ में आपने पढ़ा था कि जो प्लेनेट है सन के चारों तरफ इलिप्टिकल ऑर्बिट में घूमता है सन को एक फोकस पे बाँध के, और जब ये प्लेनेट सन से दूर है तो इसको बुलाते हैं एपोजी डिस्टेंस, ठीक है। अच्छा, पेरीजी का एक और नाम है, इसको बुलाते हैं पेरीहीलियन भी, पेरीहीलियन। और एपोजी का एक और नाम है, इसको हम एपहीलियन भी बुलाते हैं। तो ये दोनों नाम याद रखिएगा, ठीक है। अब देखिए, एक फोकस से सेंटर का डिस्टेंस, उसको फोकल लेंथ, फोकल डिस्टेंस बुलाते हैं, सी से डिनोट करते हैं। और आपको पता है इसेंट्रिसिटी जो होता है वो सी अपॉन ए होता है, तो यहाँ से सी आ जाएगा ए ई। तो अगर हम ये आर मैक्स निकालें तो आर मैक्स कैसे निकलेगा, ये आर मैक्स कितना होगा, ए ई प्लस ए, तो आर मैक्स हम लिख सकते हैं ए प्लस ए ई, तो यहाँ से अगर आप ए कॉमन लेते हैं तो वन प्लस इसेंट्रिसिटी। अच्छा, आर मिनिमम कैसे निकालेंगे? आर मिनिमम निकालेंगे ए माइनस ए ई, तो आर मिनिमम कैसे निकालेंगे? ए माइनस ए ई, यहाँ से ए कॉमन लीजिएगा तो that will be one minus E, ठीक है। अगर आप इस दोनों को ऐड करते हैं R max plus R minimum, तो ऐड करने पे आप देखिएगा कि R max plus R minimum को जब आप ऐड करिएगा तो वो टू ए के बराबर होगा, और सही भी तो है, ठीक है, सही भी तो है कि सन से प्लैनेट का दोनों फोकस से डिस्टेंस टू ए के बराबर होता है, जो कि कांस्टेंट होता है। तो एलिप्स में ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपको याद रखना है। अब हम डिस्कस करेंगे सेकेंड लॉ केपलर्स का, जिसको बोलते हैं लॉ ऑफ एरियाज। उसको समझने के लिए आप अगेन क्या करिए, सन के चारों तरफ मान लेते हैं एक प्लेनेट था यहाँ पे ए पॉइंट पे। अब ये प्लेनेट क्या किया, सन के चारों तरफ घूमना स्टार्ट किया और कुछ टाइम टी टाइम बाद ये प्लेनेट ए डैश पे पहुँचा। तो यहाँ से वो कुछ एरिया स्वीप आउट किया होगा, जिसको बुलाते हैं एरिया ए वन, इसको बुलाते हैं एरिया ए वन, ठीक है। फिर क्या हुआ, सेम टाइम में प्लेनेट बी पॉइंट से बी डैश पॉइंट पे गया सेम टाइम में, तो यहाँ पे जो एरिया वो स्वीप स्वीप आउट स्वीप किया वो था ए टू। तो केपलर का सेकेंड लॉ बोलता है कि सेम टाइम में जो एरिया ट्रेवल्ड है, एरिया स्वीप आउट है, वो इक्वल होगा, यानी कि ए वन ए टू के बराबर होगा, यानी सेम टाइम में एरिया जो स्वीप आउट होगा वो इक्वल होगा। यानी यहाँ से हम बोल सकते हैं कि एरिया अपॉन टाइम वो कांस्टेंट होता है, और एरिया अपॉन टाइम को हम एरियल स्पीड बुलाते हैं। यानी हम ऐसा बोल सकते हैं कि सन के चारों तरफ जो प्लैनेट इलिप्टिकल ऑर्बिट में घूमता है उसका एरियल स्पीड कांस्टेंट होता है। So according to second law, if a planet moves from A to B in given time interval and from C to D in same time interval, then areas A S B and C S D will be constant. ठीक है, अगर हम एक छोटे से एरिया को कंसीडर करें, इस छोटे से एरिया को, तो इस, इसको सेक्टर बुला सकते हैं। ये सेक्टर आपको दिख रहा होगा। सेक्टर का जो एरिया होता है वो होता है half R square D theta, ठीक है। अब आप क्या करिए, इसको टाइम से डी टी से डिवाइड कर दिए, तो D A by D T equal to half R square D theta by D T, और D theta by D T आपको पता है हाफ आर स्क्वायर ओमेगा से होता है, ठीक है। एंगुलर मोमेंटम आपको पता है एम we are के बराबर होता है, और v equal to R omega लिखते हैं।
तो यहाँ से हो गया M R square omega. R square omega के जगह पे आप एल अपॉन एम लिखिए, आर स्क्वायर ओमेगा के जगह पे एल अपॉन एम लिखिए। तो एरियल स्पीड यानी कि D A by D T angular momentum divided by two M के बराबर, ये भी, अ, रिजल्ट आपको याद में रखना है, D A by D T equal to L upon two M. कैसे आया वो मैंने आपको दिखाया। नेक्स्ट एक इंपॉर्टेंट पॉइंट सुनिए। अभी हमने बोला कि जो प्लेनेट एरिया स्वीप करता है सेम टाइम में वो इक्वल होता है, गिवन टाइम में एरिया स्वीप आउट इक्वल होता है, यानी कि area upon time constant, area upon time को एरियल स्पीड बुलाते हैं, और D upon D T angular momentum upon two M, ये भी याद रखना है। अब एक कॉन्सेप्ट सुनिए, जब भी सन के चारों तरफ ये प्लेनेट जब एलिप्टिकल ऑर्बिट में घूमता है तो आपको पता है इस प्लेनेट पे जो ग्रेविटेशनल फोर्स होगा हमेशा सन के तरफ होगा हर एक पॉइंट पे। यानी हम यहाँ पे ये बुला सकते हैं कि जो ग्रेविटेशनल फोर्स का एंगुलर मोमेंटम है अबाउट सन वो हमेशा कंजर्व रहेगा। So angular momentum of planet about sun is always conserved, ये याद रखिएगा, ठीक है। अगर एंगुलर मोमेंटम कंजर्व होगा, एंगुलर मोमेंटम कांस्टेंट होगा, कंजर्व होगा, तो इसका जो टॉर्क होगा, ग्रेविटेशनल फोर्स का जो टॉर्क होगा अबाउट सन, वो जीरो होगा, हमेशा याद रखिएगा। एंगुलर मोमेंटम कंजर्व है लेकिन momentum P equal to mass into velocity, ये कंजर्व, ये कांस्टेंट नहीं होगा। अभी हम क्वेश्चन भी करेंगे क्यों, क्योंकि हर टाइम पे वेलोसिटी चेंज कर रहा है, ठीक है, तो ये याद रखिएगा। नेक्स्ट पॉइंट सुनिए कि यहाँ पे टोटल एनर्जी जो होगा वो भी कांस्टेंट होगा और वो नेगेटिव होगा। नेगेटिव मतलब सिस्टम बाउंडनेस को दिखाता है, तो ये सब पॉइंट याद रखिएगा। अब हम क्या कर रहे हैं, जो केपलर्स लॉ है उसको हम एंगुलर मोमेंटम्स के साथ रिलेशन कर रहे हैं। आपको पता है कि जो सन के अबाउट जो प्लेनेट होता है उसका एंगुलर मोमेंटम कांस्टेंट होता है, यानी पॉइंट वन पे और पॉइंट टू पे एंगुलर मोमेंटम सेम होगा। एंगुलर मोमेंटम होता है एम वी, मास तो प्लेनेट का एम है, तो M into V one R one, M into V two R two, M M cancel हो जाएगा क्योंकि मास सेम है, तो यहाँ से देखिए V one R one equal to V two R two, very important. क्या यहाँ से बोल सकते हैं कि जो we are velocity और डिस्टेंस का जो प्रोडक्ट है वो कांस्टेंट होगा, यानी कि v is inversely proportional to R. इससे हम ये इंटरप्रिटेशन निकाल सकते हैं कि अगर सन से प्लेनेट दूर है, यानी कि सन का रेडियस ज़्यादा है, सन से प्लेनेट का रेडियस ज़्यादा है, तो उसका वेलोसिटी कम होगा। अगर सन के पास है यानी कि रेडियस कम है तो उसका वेलोसिटी ज़्यादा होगा। रेडियस ज़्यादा वेलोसिटी कम, रेडियस कम वेलोसिटी ज़्यादा, यानी कि सन के पास को हम पेरीजी बुलाते हैं और सन से दूर को हम एपोजी बुलाते हैं, यानी एपोजी पे वेलोसिटी कम होगा, पेरीजी पे वेलोसिटी ज्यादा होगा। अगर वेलोसिटी ज्यादा होगा तो काइनेटिक एनर्जी भी ज्यादा होगा, तो यहाँ काइनेटिक एनर्जी ज्यादा होगा, यहाँ काइनेटिक एनर्जी कम होगा। तो ये भी पॉइंट याद रखिएगा, ठीक है। अच्छा, जो बेसिकली जब सन के अबाउट कोई प्लेनेट घूमता है तो उसका स्पीड हर टाइम पे चेंज होता है, तो स्पीड is not constant. क्या कांस्टेंट होगा? एंगुलर मोमेंटम कांस्टेंट होगा। मोमेंटम भी कांस्टेंट नहीं होगा क्योंकि जो वेलोसिटी है वो लगातार चेंज हो रहा है। और एरियल वेलोसिटी यानी कि एरिया अपॉन टाइम, जो कि केपलर सेकेंड लॉ है, ये भी कांस्टेंट होगा, ठीक है। अब हम बात करते हैं केपलर का थर्ड लॉ। केपलर का जो थर्ड लॉ है वो हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। कैसे? जब हम अर्थ के लिए बात करते थे टाइम पीरियड और उसके रेडियस ऑफ सर्कुलर ऑर्बिट का, तो अर्थ के लिए आता था टाइम पीरियड का square is directly proportional to radius of circular orbit का क्यूब। तो यहाँ हम इलिप्स की बात करते हैं क्योंकि इलिप्स में तो प्लेनेट घूमता है सन के चारों तरफ एज ए फोकस मान के। तो इलिप्स में आर के जगह पे हम सेमी मेजर एक्सिस का डिस्टेंस ले लेते हैं। तो इलिप्टिकल के लिए जो टाइम पीरियड का स्क्वायर है वो सेमी मेजर जो एक्सिस का डिस्टेंस है उसका क्यूब के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, और यही केपलर का थर्ड लॉ है, ठीक है। तो ए क्या है? सेमी मेजर एक्सिस का डिस्टेंस, तो ये याद रखिएगा, ए क्या है? सेमी मेजर एक्सिस का डिस्टेंस। पूरे इलिप्स में ये जो मेजर एक्सिस होता है वो टू ए के बराबर होता है, तो सेमी मेजर एक्सिस ए के बराबर होगा, ठीक है। अब हम केपलर्स लॉ पे क्वेश्चंस करेंगे। पहले आप वीडियो पॉज करिए, क्वेश्चन पढ़िए, फिर मैं आपको इसके पीछे का कॉन्सेप्ट बताता हूं। सुनिए, क्वेश्चन कहता है कि सन के चारों तरफ एक प्लेनेट इलिप्टिकल ऑर्बिट में घूम रहा है और बोल रहा है कि जब सन के पास है वो प्लेनेट तब डिस्टेंस है आर वन, और जब सन से दूर है तब डिस्टेंस है are to, और जब दूर है तब वेलोसिटी we to है, और जब पास है वेलोसिटी we one है। तो आपसे पूछा है कि ratio of V one upon V two बताइए। कॉन्सेप्ट क्या है कि जब भी सन के चारों तरफ प्लेनेट घूमेगा उसका दोनों पॉइंट पे एंगुलर मोमेंटम कांस्टेंट होगा, यानी कि सेम होगा। अच्छा, मास सेम है तो एंगुलर मोमेंटम होता है M V R, V one R one V two R two, mass same है तो ये खत्म, यानी कि यहां से बोल सकते हैं V one upon V two is equal to R two upon R one, ठीक है। तो V one upon V two पूछा है तो R two upon R one ये आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वीडियो पॉज करिए, क्वेश्चन रीड करिए, फिर मैं आपको इसका कॉन्सेप्ट सिखाता हूं। देखिए क्वेश्चन में बोला है कि सन के चारों तरफ एक प्लेनेट घूम रहा है और बोला टी वन टाइम में जो ये प्लेनेट है जिसका मास एम है वो S C D area cover करता है और टी टू टाइम में वो कवर करता है एस ए बी एरिया। और आपको क्वेश्चन में बोला है कि जो एरिया एस सी डी है वो ट्वाइस है area of S A B. तो आपसे पूछा है कि इन दोनों टाइम में बताइए रिलेशन। अब देखिए मैंने आपको बताया था कि जब भी सन के चारों तरफ प्लेनेट इलिप्टिकल ऑर्बिट में घूमता है तो उसका एरियल स्पीड यानी कि एरिया अपॉन टाइम कांस्टेंट होता है, और अगर एरिया अपॉन टाइम कांस्टेंट है तो आप दोनों पॉइंट के लिए, दोनों के लिए आप A one upon T one equal to A two upon T two लगा दीजिए। ए वन यहाँ का एरिया यानी कि area of S C D, time लगा T one equal to area of S A B divided by time लगा T two. Area of S C D आपको गिवन है two times area of S A B, यहाँ से डालिएगा ये कैंसिल हो जाएगा और टी वन और टी टू में आपके पास रिलेशन आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वीडियो पॉज करिए, क्वेश्चन रीड करिए, फिर मैं आपको कॉन्सेप्ट सिखाता हूं। देखिए क्वेश्चन में बोला है कि सन के चारों तरफ एक कॉमेट जो है वो इलिप्टिकल ऑर्बिट में घूम रहा है और बोला कि सन से जब वो पास था तो उसका डिस्टेंस है one point six into ten to power twelve और सन से जब दूर है तो उसका डिस्टेंस है eight into ten to power twelve, ठीक है। और जब सब सन के पास था तो उसका स्पीड आपको गिवन है sixty kilometre पर, सिक्सटी किलोमीटर पर सेकेंड। तो आपसे पूछा जब वो सन से दूर जाएगा तब उसका वेलोसिटी बताना है। तो सेम एंगुलर मोमेंटम कंजर्वेशन लगाएंगे, V one R one equal to V two R two, पहले भी बात करके आए हैं। तो यहां पे velocity into distance equal to यहां पे वेलोसिटी इंटू डिस्टेंस, तो ये वेलोसिटी ये डिस्टेंस ये डिस्टेंस गिवन है तो यहां से वेलोसिटी आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगेन क्वेश्चन, वीडियो पॉज करिए, क्वेश्चन रीड करिए, फिर मैं आपको कॉन्सेप्ट सिखाता हूं। देखिए क्वेश्चन में बोला है कि सन के चारों तरफ एक प्लेनेट घूम रहा है इलिप्टिकल ऑर्बिट में, तो आपसे पूछा है कि कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, तो मोर देन वन करेक्ट है। आपको मैंने बताया था कि जब सन के चारों तरफ एक प्लेनेट घूमता है तो वहां एंगुलर मोमेंटम कंजर्व होता है, ठीक है। टोटल एनर्जी जो है वो कंजर्व होता है और वो निगेटिव होता है, ठीक है।
और बेसिकली टोटल एनर्जी नेगेटिव होता है, पर लीनियर मोमेंटम जो है mass into velocity, since velocity change कर रहा है तो ये कंजर्व नहीं होता है। ठीक है, तो अब आप ऑप्शन पढ़िए, its total energy is negative at D, बिल्कुल सही बात है। Its angular momentum is constant, बिल्कुल सही बात है। Net torque on planet about sun is zero, हमने बात किया था। सिंस ग्रेविटेशनल फोर्स हमेशा सेंटर की तरफ लग रहा है, सन की तरफ लग रहा है, तो ग्रेविटेशनल फोर्स का जो टॉर्क होगा वो हमेशा जीरो होगा। Linear momentum planet is conserve, नहीं ये गलत बात है, तो तीन सही है एक गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगेन वीडियो को पॉज करिए, क्वेश्चन रीड करिए, फिर मैं आपको इसका सॉल्यूशन बताता हूं। देखिए क्वेश्चन में आपको बोला है कि सन के चारों तरफ एक प्लेनेट जो है वो घूम रहा है, और आपको बोला है कि जब सन से वो दूर है प्लेनेट तो उसका डिस्टेंस है आर वन, यानी मैक्सिमम डिस्टेंस है आर वन, और जब सन के पास है तो उसका डिस्टेंस है are to. तो आपसे बोला है कि ये जो प्लेनेट का सन के चारों तरफ जो पीरियड ऑफ रिवोल्यूशन है, यानी कि टाइम पीरियड है, वो किसके प्रोपोर्शनल होगा, आर के कौन से पावर के प्रोपोर्शनल होगा, वो आपको बताना है। ठीक है, अच्छा जब आप सर्कुलर ऑर्बिट के लिए, मतलब सर्कुलर ऑब्जेक्ट के लिए टाइम पीरियड और रेडियस ऑफ सर्कुलर ऑर्बिट का रिलेशन पढ़ते थे तो वो आता था T square is directly proportional to R, R to the power cube. ये यहाँ पे नहीं यूज करेंगे। एलिप्टिकल ऑर्बिट है तो आपको पता है टाइम पीरियड का square is directly proportional to a semi major axis का distance to the power cube, ये आपको पता है। अच्छा अच्छा ये जो आर वन डिस्टेंस है, बड़ा वाला डिस्टेंस और are to छोटा वाला, इन दोनों का जो एडिशन है वो एलिप्स के मेजर एक्सिस के बराबर है, यानी कि टू ए के बराबर है। डन। तो यहां से देखिए जो सेमी मेजर एक्सिस का डिस्टेंस आ गया R one upon R two divided by two. इस रिलेशन को अब आप मॉडिफाई कर लीजिए, ए के जगह पे आप ये रख दीजिए। देखिए अब देखिए टू कांस्टेंट है तो इसको बाहर कर दीजिए, तो यहां से T square is directly proportional to R one upon R one plus R two का क्यूब, टू को इधर लेके आइएगा तो थ्री बाई टू आंसर आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वीडियो पॉज करिए, क्वेश्चन रीड करिए, फिर मैं आपको कॉन्सेप्ट सिखाता हूं। देखिए क्वेश्चन में आपको बोला है कि केपलर का जो, अ, थर्ड लॉ है वो इसके बारे में बताता है, ठीक है, और आपको बोला है कि मास ऑफ सन एम है, mass of planet small M है। तो आपसे बोला है कि जब आप ग्रेविटेशनल फोर्स लिखते हैं तो उसमें जी आता है कैपिटल जी, तो इस कैपिटल जी और के में क्या रिलेशन होगा वो आपको बताना है, ठीक है। अच्छा ध्यान से देखिए, जब, जब बेसिकली, अ, सन के चारों तरफ, सन के चारों तरफ प्लेनेट घूमता है तो आपको पता है टाइम पीरियड जो होता है, टाइम पीरियड का फॉर्मूला कैसे कैलकुलेट करते हैं? एक सर्कल में घूमने के लिए रिक्वायर्ड सेंट्रिपिटल फोर्स वो ग्रेविटेशनल फोर्स के बराबर आता है। तो टाइम पीरियड का हम फॉर्मूला पहले डिराइव कर रहे हैं। एक तो आपको डायरेक्ट टाइम पीरियड का ये फॉर्मूला याद होना चाहिए, पर हम इसको डिराइव कर लेते हैं। तो ग्रेविटेशनल फोर्स सेंट्रिपिटल फोर्स के बराबर है, ठीक है। अच्छा, जब ये बेसिकली मोशन करता है, ये प्लैनेट, ये बेसिकली प्लैनेट सन के चारों तरफ, तो ऑर्बिटल वेलोसिटी से करता है। ऑर्बिटल वेलोसिटी होता है root under G M upon R, ठीक है। तो यहाँ से आप, यहाँ से ऑर्बिटल वेलोसिटी आ गया, इसको सॉल्व करने से टाइम पीरियड होता है distance upon speed, distance two pi r, speed v, v के जगह पे ये रखेंगे तो आपके पास देखिए टाइम पीरियड का फॉर्मूला हम डिराइव कर चुके हैं। अच्छा, अब इस टाइम पीरियड में आप क्या करिए, दोनों तरफ स्क्वायर करिए, तो दोनों तरफ स्क्वायर करिएगा तो ये मिलेगा। अच्छा, ये पूरा टर्म कांस्टेंट है, four pi square G into mass of planet, G constant है, पाई और फोर कांस्टेंट है, तो इसको के लिख दिए, यानी के के जगह पे ये डाल सकते हैं। तो के किसके बराबर हो गया, four pi square upon G M, तो four pi square equal to G M के, ये हो गया। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में बोला है कि सन के चारों तरफ एक प्लेनेट घूम रहा है और तीन पॉइंट आपको मार्क करके दिया है। आपको बताना है कि तीनों पॉइंट पे काइनेटिक एनर्जी का रिलेशन बताइए। तो मैंने आपको बताया था सन के पास जाइएगा तो स्पीड बढ़ेगा, सन से दूर जाइएगा स्पीड कम होगा, ठीक है। तो स्पीड यहाँ ज़्यादा तो यहाँ काइनेटिक एनर्जी ज़्यादा, तो सबसे ज़्यादा काइनेटिक एनर्जी ए पर, फिर बी पर, फिर सी पर। तो ऑप्शन वीडियो पॉज करके क्वेश्चन पढ़िए और ये कॉन्सेप्ट यूज करिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वीडियो पॉज करिए, क्वेश्चन रीड करिए, फिर मैं आपको कॉन्सेप्ट सिखाता हूँ। देखिए क्वेश्चन में आपके बोला है कि सन के चारों तरफ एक प्लेनेट जो है रिवॉल्व करता है। जब सन के पास है तो उसको पेरीजी बुलाते हैं और पेरीजी पे जो वेलोसिटी है वो वीपी आपको गिवन है। और जब सन से दूर है प्लेनेट उसको एपोजी बुलाते हैं और एपोजी पे जो वेलोसिटी है वो है वीए। तो आपसे पूछा है कि इस इलिप्टिकल ऑर्बिट का इसेंट्रिसिटी बताइए, ई का वैल्यू बताइए, ठीक है। अच्छा, प्लेनेट जब यहां था, प्लेनेट जब यहां था तो उसका एंगुलर मोमेंटम कांस्टेंट होगा एपोजी पे भी और पेरीजी पे भी। तो एपोजी पे भी एंगुलर मोमेंटम का फॉर्मूला लगाइए एमवीआर, और पेरीजी पे भी एमवीआर। तो मास से मास खत्म हो जाएगा क्योंकि प्लेनेट का मास कांस्टेंट है। तो यहां से देखिए जब एपोजी पे है, एपोजी पे है तो वीए यानी एपोजी पे वेलोसिटी और रेडियस मैक्सिमम होगा। और मैंने आपको बताया था कि ये आर मैक्स का जो फॉर्मूला होता है कैसे कैलकुलेट करते हैं, ये जो यहां से सेंटर होता है, सेंटर से ये डिस्टेंस जो होता है आप लिखते हैं क्या, E equal to C upon A, तो सी हो जाएगा ई इंटू ए, तो ये हो जाएगा ई इंटू ए और ये पूरा है ए।
तो आर मैक्स क्या हो जाता था, ए प्लस ए ई, यहाँ से हम कांस्टेंट लेते थे तो वन प्लस ई, तो यानी आर मैक्स आ गया A into one plus E. Similarly R minimum A into one minus E आ जाएगा। तो आप आर मैक्स के जगह पे रखिए, आर मीन के जगह पे ये रखिए, ठीक है। फिर आप इसको अंदर मल्टीप्लाई कर लीजिएगा, कॉमन ले लीजिएगा, तो आपके पास इसेंट्रिसिटी आ जाएगा।